तो जीहां दोस्तो अगर ये वाले पांसाइन आपके फोन में दिख रहे हैं तो समझ लेना कि आपका फोन हैक हो चुका है हम अपने फोन का इस्तमाल, मेल, मीडिया और फैमिली की फोटोज वगेरा हर चीज अपने फोन के अंदर रखते हैं और तो और हम अपने बैंक का लेंदेन में अपने फोन से करते हैं तो इस स्थीती में कौन नहीं चाहेगा कि अपने फोन को वाइरस से और हैकर से बचाया जाए तो वो वाले 5 कारण क्या है वो हम discuss करेंगे इस वीडियो में तो वीडियो को जड़ा सा भी skip मत करना वीडियो को end तक देखना और हो सके तो वीडियो को चलते चलते like भी कर देना चैनल पर नए है तो subscribe भी कर लेना तो आईए करते हैं वीडियो को सुरू sign number 1 pop up advertisement अब ये pop up advertisement क्या होता है ये notification के थुरू आपके phone में भेजा गया message होता है जो कि किसी एक particular app दवारा भेजा जाता है माल लो आपके phone में बार बार किसी की advertisement आ रही है और आप उस पर tick करते हो तो भाई सहाब आपका phone hack हो सकता है ऐसे मामलों में उस pop up वाले notification पर हमें टिक नहीं करना है क्लिक नहीं करना है sign number 2 automatic किसी को call लगना किसी को message चला जाना तो सबसे पहले हमें अपने phone की calling वाली list चेक करनी है कोई ऐसा number तो नहीं है जिस पे हमने call कभी किया ही नहीं और कोई message box में कोई ऐसा number तो नहीं दिखाई दे रहा जिस पे ना तो हमने कभी message किया और ना हमारे पास उस number से कभी message आया अगर इस थिति में आपके phone पर ये चीज़ दिख रही है तो समझ लेना कि आपका phone hack हो चुका है sign number 3 बहुत slow processing यह है बहुत slow processing दो रीजन से हो सकती है reason number 1 यदि आपके phone की internal memory 90% से ज़्यादा हो चुकी है तो आपका phone slow हो सकता है आपको सबसे पहले अपने phone की memory चेक करनी है 90% से अगर कम है आपकी memory loaded 40-50% है और आपका phone slow हो रहा है तो समझ लेना कि आपका phone hack हो चुका है sign number 4 आपके phone का net वाला data हद से ज़्यादा यूज होना अब हद से ज़्यादा यूज होना मतलब जितना आप यूज करते हो वो दिन में पदा चल जाता है अगर आपने ये वाली setting नहीं की हुई तो जल्दी से phone में कर भी लो बेशक्से network information की show network information अगर आप उसको on कर लेते हो तो आपका mobile का data जितना आप दिन में यूज करते हो वो आपका उपर वाले panel में आपको दिखाई दे जाएगा यदि आपका data आप जितना यूज करते हो उससे double use हो रहा है वो चीज़ आप चेक भी कर सकते हो particular applications की settings में जाके वहाँ पे आप ये चीज़ चेक कर सकते होगी कौन सी application कितना data खा रही है तो अगर आपका data किसी ऐसी application में यूज हो रहा है जिसको आपने पूरे दिन में खोला ही नहीं पूरे दिन में क्या 15 दिन 20 दिन महीने तक खोला ही नहीं तो ऐसी application को आप तुरंत अनिंस्टाल कर दीजिए क्योंकि उसकी वज़े से भी आपका phone hack हो सकता है sign number 5 तेजी से battery खतम होना यदि आपके phone की battery कल तक बिल्कुल पूरा दिन निकाल रही थी और आज उसी same use में आदा दिन निकाल रही है और बिल्कुल तेजी से battery जा रही है तो उसको भी आप चेक कर सकते हो कि आपके phone की battery किस application ने कितनी यूज की है वो भी आपको particular applications की setting में जाके पता लग पाएगा कि आपकी कौन सी application ऐसी है जिसे आपने यूज ही नहीं किया लेकिन battery सबसे ज़्यादा खा रही है तो उस application को तुरंत आप uninstall कर दीजिए उसकी वज़े से भी आपका phone hack हो सकता है तो ये थे वो 5 sign जो इस वीडियो में बताए आपको अगर आपके phone में ये वाले 5 sign दिख रहे हैं भाई साप तो समझ लेना कि आपका phone hack हो चुका है तो मिलते हैं ऐसे ही नए topic के साथ अगले वीडियो में तब तक आप इन दो वीडियो में से कोई भी एक वीडियो देख सकते हो